आई पील में डेब्यू करने के बाद अर्जुन सच्चिन तेंदुलकर सुर्खियों में आ गए हैं। मैच का आखरी ओवर फैकने की जिम्मेदारी दी गई। जहां से ग्रोधी टीम के पास जीत का मौका था लेकिन अर्जुन ने ऐसा होने नहीं दिया। जा रहा है लेकिन आपको बता दें अर्जुन तेंदुलकर की स्पीड कम जरूर है मंगर वो उम्रान मिलिक जैसे तेज रप्तार गेंदवाजाओं से खतरनाक हैं। बताते हैं वो कैसे। सबसे पहले जानिए अर्जुन तेंदुलकर की स्पीड क्या है। अर्जुन तेंदुलकर की ओसतन स्पीड 124 किलोमीटर प्रती घंटा है। वो 130 के आंकडे तक भी बमुश्किल पहुँच पाते हैं। लेकिन इसके बावजुद ये खिलाडी खतरनाक गेंदवाज है। इसकी बजह समझनी बहुत जरूरी है। अर्जुन की सबसे खास बात ये है कि उनके हाथ में स्विंग है। ये खिलाडी गेंदों को दोनों और मूब करा सकता है। अर्जुन की गेंदवाजी में विविदता है। उनके पास बहतरीन स्रोवर बाउंसर भी है। इस गेंद से उन्होंने हैरी बूग जैसे बल्लेवाज को छकाया था। अर्जुन बाए हाथ के गेंदवाज हैं तो उनके पास गेंद को बहल ले जाने का नेचुरल टेलेंट है। इसके बाद अगर वो गेंद को अंदर लाते हैं तो इससे बल्लेवाज के दिमाग में कन्फ्यूजन पैदा होती है। अर्जुन की चोती खासियात उनका लंबा कद है। अर्जुन की स्पीट कम हैं लेकिन कद की बज़े से उनने एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। अर्जुन की पांचवी और सबसे बड़ी खासियात उनकी यारकर गेंद। अरजुन तेनलुकर की यहरकर दूसरे कई गेंदबाजों से बैदर है साथ इवने पुरानी गेंद से भी मुवेंट मिलता है तो ऐसे में उनकी यहरकर और खतरनाख हो जाती है अब आप सोचें कि उमरान मलिक के पास रफ्तार तो है लेकिन वो गेंद को मुव नहीं करा पाते उनकी लेंद अकसर भटकती है साथ ही उनकी यहरकर भी परफेक्ट नहीं है ऐसे में साफ है कि सिर्फ तेज गती से कुछ नहीं होता अगर गेंदबाज के पास अच्छी लाइन लेंद और वेरियन्स है तो वो कम स्पीड से भी बल्लेवाज को चित कर सकता है टेक्स रिपोर्ट मुंबई महानगर